जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको पाँच इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दूँगा और दोस्तों इसी के रिगार्डिंग कुछ नोटिफिकेशन है, कुछ इमेजेस हैं, कुछ लैटर है, वो भी आप साइड में चेक करेगा। चलते हैं पहली इंफॉर्मेशन की तरफ। लेफ्टिनेंट कर्नल आर के भारद्वाज जी ने सीजीडीए MOD को लिखा मेल, पीसीडीए की वेबसाइट बंद की वजह से स्पर्श की समस्याओं को लेकर। दोस्तों लेफ्टिनेंट कर्नल आर के भारद्वाज जी MOD को मेल लिखते रहते हैं, लैटर लिखते रहते हैं, स्पर्श की जो गलतियाँ हैं, समस्याएँ हैं, उनको दिखाते रहते हैं, लेकिन दोस्तों उसका सोल्यूशन होता नहीं है। अभी भी पेंशनर को समस्याएँ देखने को मिलती है। तो दोस्तों ऐसी इन्होंने एक मेल लिखा है जिसमें इन्होंने लिखा है कि जो पीसीडीए की वेबसाइट है वो काफी लंबे टाइम से बंद है, उसे ठीक क्यों नहीं किया जा रहा। जी हाँ दोस्तों, पीसीडीए की वेबसाइट को ठीक होना चाहिए, काफी टाइम हो गया है, पेंशनर सर्कुलर नहीं देख पा रहे हैं, कुछ और काम नहीं कर पा रहे हैं। फिर लिखा दोस्तों स्पर्श की समस्याओं को लेकर, जो स्पर्श में दिक्कतें चल रही है उनका सोल्यूशन के लिए। चलते हैं दोस्तों अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। स्पर्श में माइग्रेशन के बाद दिक्कत बढ़ी, pension गलत, डिसेबिलिटी गलत। जी हाँ दोस्तों, एक मैं आपको मैसेज दिखा रहा हूं एक पेंशनर का। दोस्तों जब आप बैंक के थ्रू, सीपीपीसी के थ्रू सही pension लेते थे, सही डिसेबिलिटी लेते थे, उसके बाद आपको ट्रांसफर कर दिया स्पर्श में। जैसे ही आप ट्रांसफर हुए स्पर्श में तो आपकी pension गलत हो गई, डिसेबिलिटी गलत हो गई। हर एक पेंशनर के साथ ऐसा नहीं हुआ, कुछ पेंशनर के साथ हुआ है। यानी एक पेंशनर थे जो पहले बैंक से सीपीपीसी से pension लेते थे, उनको सही में OROP 2 की pension मिल रही थी, लेकिन जैसे ही उसका ट्रांसफर कर दिया स्पर्श में तो उनकी pension बदल गई और उनको देने लगे pension OROP 1 की। यानी बैंक ने, सीपीपीसी ने pension रिवाइज कर दी OROP 2 की, और जब स्पर्श में माइग्रेशन हुआ तो दे दी OROP 1 की। कई पेंशनर हैं जिनको हवलदार की डिसेबिलिटी मिलनी चाहिए, जो मिल रही थी बैंक से, सीपीपीसी से, लेकिन जब स्पर्श में माइग्रेशन हुआ तो डिसेबिलिटी मिलने लगी नायक की। तो दोस्तों ये गलती है वो इस वजह से क्योंकि आपका स्पर्श का Ppo ही जनरेट नहीं हुआ है। जब तक स्पर्श का Ppo आपका जनरेट नहीं होगा, जब तक सही pension, सही डिसेबिलिटी आपको नहीं मिल पाएगी। यानी बैंक ने, सीपीपीसी ने सब कुछ सही करके दिया, स्पर्श में जाने के बाद आपकी दिक्कतें बढ़ गई। तो एक बार ये सुनिश्चित कर लीजिए, देख लीजिए कि आपका स्पर्श का Ppo जनरेट हुआ है या नहीं हुआ है। हर एक पेंशनर के साथ ऐसा नहीं हुआ, कुछ पेंशनर हैं। तो एक बार आप चेक करिए कि आपका स्पर्श का Ppo जनरेट हो रहा है या नहीं हो रहा है। मैं उनके लिए कह रहा हूं जिनका माइग्रेशन हुआ है रिसेंट में स्पर्श पर, क्योंकि दोस्तों अगर आपकी डिसेबिलिटी गलत चल रही है या फिर आपको OROP 2 की pension नहीं मिल रही है, तो फिर आप एक बार स्पर्श का Ppo देखिए, कहीं उसमें तो गलती नहीं है। अगर स्पर्श के Ppo में गलती है तो फिर आप एक सुधार लैटर लिखें स्पर्श को।
चलते हैं अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। पेंशनर की शिकायत, सीपी ग्राम में शिकायत डालने के बाद जो जवाब आता है वो आता है अंडर एग्जामिनेशन, प्रोसेसिंग या फिर वेटिंग। कई पेंशनर कहते हैं कि हमने pension से रिलेटेड शिकायत डाली, हमने शिकायत तो डाल दी, लेकिन जो डिपार्टमेंट से जवाब आया वो लिखा है अंडर एग्जामिनेशन, प्रोसेसिंग, पेंडिंग। तो पेंशनर कहते हैं इससे हमारी प्रॉब्लम तो सॉल्व नहीं हुई। दोस्तों फिर आपको वेट करना पड़ेगा। अगर अंडर एग्जामिनेशन आता है, प्रोसेसिंग आता है या फिर वेटिंग आता है, इसका मतलब है कि आप अभी फिलहाल कुछ नहीं कर सकते, आपको रुकना होगा और देखना होगा कि यह समस्या कब सॉल्व होगी आपकी। काफी पेंशनर पूछते रहते हैं कि सर हमने सीपी ग्राम में एक महीने पहले शिकायत डाल दी थी, लेकिन उनका रिप्लाई आया कि अभी एग्जामिनेशन में है, प्रोसेसिंग में है। तो दोस्तों एक बार वेट कर लीजिए और देख लीजिए कि डिपार्टमेंट सही कर रहा है या नहीं कर रहा है। फिर है अगली इंफॉर्मेशन। फिर दोस्तों आईईएसएम की टीम या फिर मेजर जनरल सतबीर सिंह जी ने एक लैटर लिखा है और वो लिखा है रक्षा मंत्री जी को, MOD को। किस लिए लिखा है कि ईसीएचएस में सही तरीके से पेंशनर के साथ ट्रीटमेंट नहीं हो रहा और ईसीएचएस के पास फंड की कमी है, जिससे पेंशनर को नुकसान हो रहा है, पेंशनर का सही देखभाल नहीं हो रहा है मेडिकल से रिलेटेड। फिर दोस्तों क्या लिखा है, इम्पैनल्ड हॉस्पिटल के 4000 करोड़ के मेडिकल बिल का भुगतान करने को कहा है। यानी दोस्तों जो इम्पैनलमेंट हॉस्पिटल है आपके, उसमें लगभग 4000 करोड़ के मेडिकल बिल अभी तक लंबित हैं, पेंडिंग है, उनका भुगतान ही नहीं हुआ है। और दोस्तों मार्च आते आते 2024 आते आते इसकी संख्या और बढ़ जाएगी। तो MOD को यह आदेश दिए कि ईसीएचएस को कुछ फंड प्रोवाइड कराया जाए जिससे जो बेनिफिशियरी हैं उनको भी मेडिकल से रिलेटेड कोई दिक्कत ना हो, उनका प्रॉपर सही से इलाज हो। फिर क्या लिखा है, ईसीएचएस के पास धन की कमी हो रही है, मतलब उनके पास पैसा ही नहीं है सही ट्रीटमेंट के लिए जो पेंशनर को वो दे सकें। तो MOD की तरफ से कहा है कि और फंड अवेलेबल कराया जाए ईसीएचएस को, ताकि जो सुविधाएं हैं वो बेहतर हो सके और जो मेडिकल बिल पेंडिंग में पड़े हैं हॉस्पिटल्स में उनका भुगतान हो, ताकि पेंशनर्स के जो भी ड्यू हैं वो क्लियर हो सके। फिर क्या लिखा है, जिससे पेंशनर्स और जवान परेशान हैं। अभी की दोस्तों ये दिक्कत है कि ईसीएचएस में आपको सही फैसिलिटी नहीं मिल रही है, पॉलीक्लिनिकों की हालत खराब है, दवाइयां अवेलेबल नहीं है, मेडिकल बिल क्लेम करना चाहते हैं तो उसमें ऑब्जेक्शन लगा देते हैं, ये दिक्कत हो रही है। तो दोस्तों इसमें मेजर जनरल सतबीर सिंह जी ने डायरेक्ट ईसीएचएस के संबंध में वो लैटर लिखा है, आप साइड में वो लैटर भी देख सकते हैं।
फिर क्या लिखा है, ईएसएम के लिए चिकित्सा हेतु 6000 करोड़ रुपए चाहिए, यानी मेडिकल से रिलेटेड जो सुविधाएं चाहिए ईसीएचएस को पेंशनर को देने के लिए, तो दोस्तों एक मोटा फंड चाहिए ताकि पेंशनर्स की मेडिकल से रिलेटेड सुविधाएं मिल पाएं। और दोस्तों लगभग 6000 करोड़ का पैसा चाहिए यहाँ पे MOD की तरफ से। दोस्तों ऐसी यहाँ पे एक मीटिंग हुई थी और ये मीटिंग करी थी आईईएसएम ने, तो इसमें तमाम समस्याएं रखी थी सेक्रेटरी के सामने। उसमें ईसीएचएस से भी जुड़ी एक समस्या थी कि ईसीएचएस को एक बेहतर फंड प्रोवाइड कराया जाए पेंशनर्स के हित के लिए, मेडिकल की फैसिलिटी से के लिए। तो दोस्तों देखते हैं इसका जवाब कब आता है MOD की तरफ से और कितना फंड वो अलॉट करती है, क्योंकि भारत सरकार कहता है कि हमने प्रॉपर फंड दे रखा है ईसीएचएस को, अच्छी सुविधाएं दे रखी है, लेकिन बेनिफिशियरी पेंशनर्स के जो फीडबैक आते हैं उनसे पता लगता है कि क्या फैसिलिटी मिल रही है। आप नीचे कमेंट कर सकते हैं कि आप ईसीएचएस की फैसिलिटी से संतुष्ट हैं या नहीं है। आप कहीं दिखाने जाते हैं तो आपको प्रॉब्लम होती है या नहीं होती है, आपको सही ट्रीटमेंट दे रहे हैं या नहीं दे रहे, आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। फिर है दोस्तों लास्ट पॉइंट, स्पर्श पर पैन कार्ड नंबर अपडेट करें वरना December की pension आपकी डिडक्ट हो सकती है, कट सकती है। pension तो आपको मिलेगी लेकिन कुछ अमाउंट कट जाएगा, दो परसेंट, पांच परसेंट, आठ परसेंट। क्यों? क्योंकि आपका पैन कार्ड नंबर अपडेट नहीं होगा स्पर्श पे। दोस्तों बहुत पहले स्पर्श ने एक अलर्ट जारी किया था कि जिनका पैन कार्ड नंबर अपडेट नहीं है स्पर्श पे तो उनकी pension डिडक्ट होगी। और दोस्तों कुछ पेंशनर की हुई भी है डिडक्ट, कुछ परसेंट काटा है pension में से, और वो क्यों? क्योंकि पैन कार्ड अपडेट नहीं है। तो एक बार पैन कार्ड नंबर देख लीजिए स्पर्श पे कि वो आपका वहां पर है या नहीं है। अगर नहीं है तो मेंशन करा दीजिए ताकि आपको पूरी pension मिले, टोटल pension मिले और आपकी pension की कटौती ना हो। तो दोस्तों ये कुछ इंफॉर्मेशन थी जो मैंने आपको समझाई। आई होप सारी चीजें आप समझ गए होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो आप चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और videos को आप शेयर कर सकते हैं। Thank you so much.